आगे हम देखते हैं कि किसको कितना मिलेगा। तो इसको भी हम उसी तरतीब से पढ़ेंगे, ग्रुप की तरतीब से। जो शुरू में हमने वारसीन की फहरिस्त आपको बतलाई है एक ग्रुप वार, ग्रुप के हिसाब से, तो उसी तरतीब से हम असहाबुल फुरूज़ को भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहला जो ग्रुप है वारसीन का, ज़ौजैन। सबसे पहला ग्रुप ज़ौजैन। तो ये सबसे पहला ग्रुप है वारसीन का ज़ौजैन। इस ग्रुप में दो ही हैं, ज़ौज shohar, ज़ौजा बीबी, और ये दोनों के दोनों असहाबुल फुरूज़ में से, यानी इन दोनों को तयशुदा हिस्सा मिलता है। तो अब आइए इन दोनों के हिस्से देख लेते हैं कि किसको कितना मिलेगा, कब मिलेगा। सबसे पहले देखते हैं ज़ौज। ज़ौज असहाबुल फुरूज़ में से तयशुदा हिस्सा पाता है। ये कितना पाता है? ये अलग अलग हालात में अलग अलग हिस्सा पाता है। इसकी कुल दो हालतें होती हैं और फिर हर हालत में इसका अलग हिस्सा है। उसको हम सबसे पहले लिख लेते हैं। ये दो हालतें हैं shohar की। कभी इसको तयशुदा हिस्सा एक बटे चार मिलता है और कभी एक बटा दो मिलता है। इसकी दो हालतें होंगी, कभी एक बटा चार पाएगा, कभी एक बटा दो पाएगा। अब रहा ये मसला कि एक बटे दो कब पाएगा, एक बटे चार कब पाएगा, तो उसके लिए हम कुरान की आयत देखते हैं जहां Allah रब्बुल आलमीन ने shohar की ये दोनों हालतें बताई हैं और हर हालत में उसका अलग अलग हिस्सा तय किया। सूरह निसा की आयत नंबर बारह में Allah रब्बुल आलमीन फरमाता है, वलकुम निस्फ़ मा Tarka अज़वाजुकुम, कि अगर तुम्हारी बीवियां मर जाएं तो जो माल वो छोड़ें उसका आधा तुम्हारा है, एक बटा दो तुम्हारा है। कब? इल्लम यकुल लहुन्न वलद, अगर तुम्हारी बीवियों की Aulaad ना हो। तो यहाँ हम लिख दें अदम फरा, उसकी Aulaad नहीं होगी, चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस, या जो हमने ग्रुप पढ़े हैं उस हिसाब से कह दें फुरू में से कोई ना हो। यानी वारसीन का जो दूसरा ग्रुप है ना फुरू, फुरू में से कोई ना हो, ना बेटा ना पोता ना पड़पोता, कोई ना हो मुज़क्कर में से, मुअन्नस में से भी कोई ना हो, ना बेटी ना पोती, कोई ना हो। यानी एक लफ्ज़ में आप कह लें कि कोई फरा ना हो, मुतलकन फरा हो ही ना, फरे Waris हो ही ना। तो इस शर्त को हम मुख्तसर तौर पर इस तरह लिखते हैं, अदम फरा, कोई Aulaad ना हो। अदम फरा का मतलब कोई Aulaad सिरे से हो ही ना, ना बेटा ना बेटी, कोई Aulaad ना हो। लिख सकते हैं ब्रैकेट में अदम फरा, कोई Aulaad ना हो।
और एक बटे चार कब मिलेगा? Allah ताला ने कहा कि फ़इनकान लहुन्न वलदुन फ़लकुमुर्रुबउ मिम्मा तरकना, यानी इसके उल्टा अगर Aulaad हो तो वजूद फ़रा। तो ये ज़ौज shohar की दो हालतें हो गई। एक क्या कि फ़रे Waris मौजूद हो, बीवी की Aulaad हो, बेटा बेटी पोता पोती कोई भी हो, तो shohar को कितना मिलेगा? एक बटे चार। और बीवी की Aulaad ना हो तो shohar को कितना मिलेगा? एक बटा दो। अब इस बात की दलील भी आपके सामने आ गई। कुरान में सूरह निसा में आयत नंबर बारह में Allah ताला ने ये कंडीशन बतलाई है, ये शर्तें बतलाई है। यहाँ एक चीज़ और समझ लें कि Aulaad से मुराद क्या है। ज़ौज यानी shohar की बीवी मर रही है तो इस बीवी की एक Aulaad वो हो सकती है जो इससे हुई है, यानी इसके shohar से हुई है, जो हिस्सा ले रहा है। और ये भी हो सकता है कि उसकी बीवी जो मर रही है उसकी पहले कहीं शादी हुई हो, उसका shohar मर गया पहले वाला, या पहले वाले ने तलाक दे दिया, तो पहले shohar से भी इसकी कोई Aulaad रही हो, ये भी हो सकता है। तो यहाँ जो ये शर्त लगाई गई है कि बीवी की Aulaad ना हो, तो ये Aulaad किसी भी shohar से हो, चाहे इस औरत के साबिक पुराने shohar से कोई Aulaad हो, या ये नया जो shohar है इससे कोई Aulaad हो, उसकी Aulaad है, उसके बच्चे हैं, तो फिर shohar को एक बटे चार ही मिलेगा, चाहे ये Aulaad इसका अपना खून हो या बीवी की Aulaad किसी पुराने shohar से जो मर गया या तलाक दे दिया उसके खून से रही हो। बहरहाल सिर्फ इतना देखना है कि बीवी की अगर Aulaad है तो shohar को एक बटा चार मिलेगा, Aulaad नहीं है ना इससे ना किसी पुराने shohar से जो मर गया या तलाक दे दिया था, किसी shohar से भी Aulaad नहीं है तो कितना मिलेगा? एक बटा दो। इसको मिसाल से भी देख लें। मिसाल के तौर पर एक औरत मर गई, मैयत औरत है, ये मर गई, औरत मर गई, इसने अपने पीछे छोड़ा ज़ौज shohar को और एक बेटा। मरने वाली औरत है, उसने अपने पीछे छोड़ा shohar को और एक बेटा। तो इस मसले में shohar को कितना मिलेगा? देखिए आप, वजूद फरा, ये फ़रा Waris मौजूद है, इब्न बेटा मौजूद है, इसलिए ज़ौज को मिलेगा एक बटा चार। एक बटा चार shohar को जाएगा। बाकी जो बचेगा किसको देंगे? तो हम पहले पढ़ चुके हैं कि असहाबुल फ़ुरूज़ को देने के बाद जो बचता है उसको लेने के लिए असबा की एक तरतीब है, असबा की एक फहरिस्त है। तो यहाँ पे असबा ये बेटा है, ये बेटा असहाबुल फ़ुरूज़ में से नहीं असबा है, तो बाकी ये ले लेगा।
तो अगर फ़र्ज़ कीजिए कि मरने वाले के पास चार लाख था, यानी औरत मर गई और उसके जेवरात, कपड़े जो भी थे सबकी मालियत चार लाख की मान लीजिए, तो फिर shohar को मिलेगा एक लाख। एक लाख shohar को देने के बाद बाकी जो बचा तीन लाख वो किसको दे देंगे? बेटे को। तो ये है कि मरने वाली औरत है, उसका shohar है और उसका बेटा है, तो shohar को एक बटे चार और बेटे को बाकी दे देंगे। बेटे के साथ अगर एक बेटी भी हो और बेटे के साथ अगर बेटी भी हो तो भी वही मसला है, बिंत है। औरत मर गई, औरत का shohar है, औरत का बेटा, औरत की बेटी भी है, तो भी सेम मसला है, क्योंकि फ़रा है, वजूद फ़रा है, तो फ़रा चाहे बेटा हो या बेटी हो या दोनों हो, मसला वही रहेगा। अगर ऐसा मसला है तो कैसे हिस्सा देंगे? shohar को कितना देंगे? एक बटा चार, एक बटा चार। इब्न और बिंत ये दोनों असबा हैं और असबा में हम देख रहे हैं कि दोनों का ग्रुप एक ही है, दोनों का चैन भी एक ही है, दोनों की कुव्वत भी एक ही है, पावर भी एक ही है, एक ही दर्जे के दोनों हैं, इसलिए दोनों को हम बाकी देंगे, दोनों को बाकी देंगे। तो चार लाख में से एक बटा चार हमने अगर shohar को दे दिया यानी एक लाख, बाकी बचा तीन लाख। तीन लाख हमको इन दोनों में बांटना है। और अगर असबा में मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों आ जाएं तो उसूल क्या है? उसूल ये है कि मुज़क्कर को जो मिलेगा वो दो मुअन्नस का हिस्सा मिलेगा, यानी मुज़क्कर को जो मिलेगा वो डबल होगा बनिस्बत उस हिस्से के जो मुअन्नस को मिलेगा। तो बाकी बचता है तीन लाख। तो तीन लाख में से हम बेटे को, इस बेटे को दो लाख दे देंगे और इस बेटी को एक लाख दे देंगे। ये हो गया लिज़्ज़ा करे मिसलो हज़्ज़िल उनसैन। बेटी को जो मिला है एक लाख है और बेटे का इसका डबल है यानी दो लाख है। तो अगर इस तरह मसला है कि एक औरत मर गई, उसका shohar है, बेटा है, बेटी है, तो इस तरह से हम बांट देंगे। या इसी मसले में अगर बेटा ना सिर्फ बेटी ही हो, ज़ौज है और उसकी बेटी है, तो भी ज़ौज को कितना मिलेगा? एक बटे चार ही मिलेगा। और बेटी इस सूरत में ये भी तयशुदा हिस्सा पाएगी, लेकिन वो हम आगे पढ़ेंगे कि इसमें इसको कितना मिलेगा। लेकिन बेटी हो तो भी shohar को एक बटे चार मिलेगा। ये Aulaad में हमने लिखा था बेटा बेटी, अब बेटा की जगह चाहे पोता ही क्यों ना हो तो भी वही मसला है। इब्नुल इब्न, जैसे इब्नुल इब्न हो, इब्नुल इब्न हो तो भी वही मसला है, यानी एक बटे चार इसको देंगे और बाकी इसको देंगे।
इब्नुल इब्न के साथ बिनतुल इब्न भी हो, पोती भी हो, तो भी वही मसला है, यानी इन ये दोनों असबा बन जाएंगे, ये दोनों असबा बन जाएंगे और फिर लिज़्ज़कर मिस्लु हज़्ज़िल उनसैन के तहत मिलेगा, यानी एक लाख किसको मिलेगा? पोते को डबल मिलेगा यानी दो लाख, और पोती को उसका आधा यानी एक लाख। और बेटा होने की सूरत में, जैसे इब्न है, इब्न होने की सूरत में अब अगर मरने वाली बीवी का भाई हो, आख आख शकीक भाई हो, या आम चचा हो, आम शकीक चचा हो, या कोई भी हो, हवाशी में से कोई भी हो, तो सब के सब कट जाएंगे, क्योंकि इब्न जो है ये सबको ब्लॉक कर देगा। shohar है और बेटा है, तो बेटा होने की सूरत में हवाशी में कोई भी हो, सगा भाई हो, Baap शरीक भाई हो, Baap शरीक, कोई कोई भी हो, हवाशी में से कोई भी हो, सबको ये इब्न काट देगा। इब्न हो या इब्नुल इब्न हो, बेटा हो या पोता हो, कोई भी हो, तो सबको काट देगा। तो ये ज़ौज का हिस्सा हमने पढ़ लिया कि अगर वजूद फ़रा यानी कोई भी फ़रे Waris है, मुज़क्कर या मुअन्नस है, तो उसको एक बटे चार मिलेगा। और अगर फ़रे Waris नहीं है, यानी एक औरत मर गई, उसका है shohar और उसका है भाई, सगा भाई, औरत की अपनी Aulaad नहीं है, औरत की अपनी Aulaad नहीं है, shohar का नहीं, shohar का हो या ना हो, मिसाल के तौर पर shohar ने एक और शादी कर रखी है और दूसरी बीवी से उसके बेटे हैं, तो उससे नहीं लेना देना है। यहाँ हम मरने वाली औरत की बात कर रहे हैं कि मरने वाली औरत का अगर कोई अपना बेटा ना हो, भले shohar का हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मरने वाली औरत का अगर अपना कोई बेटा नहीं है तो उसका सिर्फ shohar है और सगा भाई है, तो shohar को कितना देंगे? एक बटा दो। और अख शकीक उसका अगर सगा भाई है तो ये सगा भाई असबा हो जाएगा, बाकी लेगा, असहाबुल फुरूज़ में से नहीं है तो बाकी इसको दे देंगे। यानी अगर औरत ने चार लाख छोड़ा था तो दो लाख, तो दो लाख shohar को और बाकी बचा दो लाख, तो दो लाख इस भाई को मिल जाएगा। दो लाख shohar को, दो लाख भाई को मिल जाएगा। अगर अख शकीक है तो। अख शकीक के होते हुए अगर कोई भी असबा में होगा दूसरा, जैसे आम शकीक है या अखल अब है या इब्नुल अख शकीक, कोई भी होगा, इससे नीचे असबा में से कोई भी होगा, तो सबको हम काट देंगे। इसको देने के बाद हम बाकी किसी को नहीं देंगे। अब यहाँ पे अगर अख शकीक के साथ यहाँ पे अगर अख शकीक के साथ उख्त शकीका, उख्त शकीका सगी बहन भी हो तो क्या करेंगे, जो बाकी होगा वो इन दोनों को दे देंगे, वो बाकी इन दोनों को दे देंगे। यानी जो भी माल होगा उसका आधा इसको और आधा इस ग्रुप में आएगा। फिर इस ग्रुप में आने के बाद इसको डबल मिलेगा शकीक को बनिस्बत उसके जितना इसको मिलेगा बहन को। तो ये हमने देख लिया shohar का हिस्सा। Shohar की ये दो हालतें हैं, कभी वो एक बटे चार पाएगा, कभी एक बटे दो पाएगा। एक बटा चार कब पाएगा? जब उसकी मरने वाली बीवी की कोई Aulaad मौजूद हो, उसी से, इसी shohar से हो या किसी और shohar से। और अगर मरने वाली उसकी बीवी की कोई Aulaad ना हो, भले shohar की अपनी Aulaad हो किसी और बीवी से, उससे लेना देना नहीं, लेकिन मरने वाली बीवी की Aulaad ना हो तो फिर shohar को आधा मिल जाएगा। ये मिसालें आप देख चुके हैं।